और भारत Guyana के संबंधों को दरअसल ऐतिहासिक संबंध कहा जाता है और ये ऐतिहासिक संबंध कुछ दशक नहीं बल्कि कह सकते हैं सदियों पुराने हैं। और आज Guyana की करीब 40% जनसंख्या ऐसी है जो भारतवंशी है। Guyana में प्रवासी भारतीयों से संबंधित एक विशेष स्मारक भी है और ये स्मारक ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा पहली बार Guyana लाए गए भारतीयों के उस वक्त की झलकियों को प्रस्तुत करते हैं। और आ, देखें तो 1838 वो वर्ष था जब पहले भारतीय ने Guyana की सरजमी पर कदम रखा था। हमारे संवाददाता ने प्रधानमंत्री के इस दौरे को लेकर वहां रह रहे प्रवासी भारतीयों से बात की है।
ये जो मॉन्यूमेंट दिख रहा है ये वो मॉन्यूमेंट है जहां पर पहली बार जो भारतीय है उनको लेकर तकरीबन 180 साल पहले ईस्ट इंडिया कंपनी के जहाज से उन्हें यहाँ पर लेके आया गया और ये उन्हीं की याद में बनाया गया है। किस तरीके से आए, किस वेशभूषा में आए, जो अपने पारंपरिक रूप ढंग कह सकते हैं आप इनको, ढोल देख सकते हैं, हाथ में खाने का बर्तन देख सकते हैं, एक औजार देख सकते हैं। वो जिस परिवेश में वो लोग आए थे यहाँ पर Guyana, ये उसी की एक झलक है जो कि यहाँ पर या जो इंडियन कम्युनिटी है वो इसको यहाँ पर, इसको एक मॉन्यूमेंट की तरह यहाँ पर उन्होंने इसे जो है अभी तक जीवित रखा हुआ है। और हमारे साथ यहाँ पर इंडियन कम्युनिटी से भी काफ़ी सारे लोग हैं जिनसे हम जानना चाहेंगे कि अब तकरीबन 1968 के बाद भारत का कोई प्रधानमंत्री Guyana पहुंच रहा है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, और उसको लेके क्या एक्साइटमेंट है, इस मॉन्यूमेंट के बारे में भी जानेंगे।
ये जो मॉन्यूमेंट है ये बहुत पुराना, जो लोग इधर आए थे आ, इंडिया से जहाज में, आफ्टर बहुत दिन के बाद ट्रैवल करने के बाद उनके वॉयेज पर इधर पहला एक हाइबरी करके जगह में सब लोग उतरा। जब उतरा गया है यही सीन उनको डिस्क्राइब किया है, वो स्कल्पचरर्स ने इंडिया से ये, ये सब बना के भेजा है। पाँच छः साल के पहले ये इधर
इसको तैयार किया गया,
तैयार किया गया और इधर डेसिग्नेट किया है ये इंडियन मॉन्यूमेंट। ये मॉन्यूमेंट हमको सब दिवाली सेलिब्रेशन और भगवा सेलिब्रेशन सब कुछ हम इधर ही करते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आ रहे हैं अब यहाँ पर, आ, क्या एक्सपेक्टेशन है उनको लेके, कितना आप लोग के अंदर एक्साइटमेंट है, क्या प्लान किया आप लोगों ने उनके लिए?
वो जो भी वो होने वाला है हमारा कैपिटल सिटी जॉर्ज टाउन में बहुत हो जाएगा। ये अब हमारा एक्सपेक्टेशंस है मोदी जी आने के बाद वी विल हैव बहुत रिलेशन तो बहुत हो जाएगा। एजुकेशन सेक्टर में एक सिनेमाटोग्राफी इंस्टीट्यूट खोलने का इधर, वो इंडिया गवर्नमेंट और क्रिकेट इंस्टीट्यूट स्टार्ट करने के लिए भी हम मेहनत कर रहे हैं अभी इधर।
भारतीय मूल के लोग हैं वो Guyana और इंडिया के रिलेशनशिप को अब चाहते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आने के बाद जब यहाँ पहुंचेंगे तो उसके बाद और एक स्ट्रॉन्ग टाई अप दोनों के बीच में हो, ताकि उसका जो फ़ायदा हो वो यहाँ के लोगों को मिल सके, जो भारतीय मूल के लोग हैं उनको भी मिल सके, जो यहाँ के और अन्य लोग हैं जो निवासी हैं उनको मिल सके। तकरीबन 8 लाख की जो है पूरी पॉपुलेशन है यहाँ पे और बताया जाता है कि 40% यहाँ पर जो है वो भारतीय मूल के लोग हैं। ऐसे प्रधानमंत्री का ये दौरा जो है वो न सिर्फ Guyana के लिए बल्कि भारत के लिए भी जो एक तरीके से हम कह सकते हैं कि दोनों देशों के बीच में जो द्विपक्षीय रिश्ते हैं उसको काफ़ी मजबूती देगा। कैमरामैन सेंथिल और सौरभ बख्शी के साथ अभिषेक सिंह, DDnews, Guyana.